बिस्मिल्लाइ रवान रहीम, असलाम अलेकुम Dear students, आज की इस lecture में हम study करने जा रहे हैं Motion of a Spinning Top Motion of a Spinning Top Spinning Top or Processional Motion What is Processional Motion? Processional Motion जोतिये a form of motion that occurs when a torque is applied to a rotating body in such a way that it tends to change the direction of its axis of rotation. I repeat, what is Processional Motion? a form of motion that occurs when a torque is applied to a rotating body when a torque is applied to a rotating body in such a way that it tends to change the direction of its axis of rotation. ठीक? इसे हम कहते हैं Processional Motion Spinning Top में भी ऐसा ही होगा कि जो axis of rotation होगा वो चेंज हो जाएगा इसके जाएगा हमने चुना है Motion Alpha Spinning Top Processional Motion की जो example है वो कहा है Spinning Top Spin करता हुआ टॉप या लटू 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 आप लोगोंने आलमुस देखा होगा Spinning Top या लटू की जो मोशन होती है यह हमारी Processional Motion कहलाती है A Spinning Top प्रवाइड़ अस विद आ फिमिलियर एग्जेम्पल आफ फिनॉमिना इन विच लेटरल टार्क लेटरल टार्क मीन साइड पे जो टार्क एक करता है साइड वेज जो टार्क एक करता है उसको लेटरल टार्क कहते हैं चेंड जीज दा डिरेक्शन आफ एंगुलर मुएंटम कीपिंग इस मैगनीचूड अनचेंज़ एंगुलर मुएंटम आप सब जानते हैं एक वेक्टर को एंटिटी होती है एंड एवरी वेक्टर हैज अ मैगनीचूड एंड डिरेक्शन और जब साइड पे टार्क एक्ट करता है स्पिनिंग टॉप पे के जब साइड पे टार्क एक्ट करेगा तो वो क्या करेगा वो एंगुलर मुमेंटम की डिरेक्शन को चेंज कर देगा लेकर एंगुलर मुमेंटम की मैगनीचूड को चेंज नहीं करेगा एंगुलर मुमेंटम की जो मैगनीचूड होगी वो कॉंस्टेंट रहेगी डिरेक्शन चेंज हो जाएगी कब जब लेटरल टार्क या एक साइड पे टार्क जब एक्ट करेगा फिगर ए हम देखते हैं अगरी स्टाइड में फिगर ए दे लोवर एंड आफ टॉप आफ टॉप स्पिनिंग अबॉट इस एक्सेज इस अज्यूम तो भी फिक्स्ट हम देखते हैं कि एक टॉप है मारे पास और इसकी जो यह इस तरह टॉप है उसके जो लोवर एक्सिज है लोवर जो पॉइंट है इसको यह यहां पर इसे ओ कहा जाता है वो पॉइंट है और यह इसका एक्स अब टेशन इसका एक्स है यह टॉप है जो यू स्पेन का रहा है ऐसे यह है हमारी फिगर ए फिगर ए फिगर ए में क्या कहरा है इन फिगर ए दे लोवर एंड आफस टॉप स्पिनिंग अबोट इस एक्स असम जो पॉइंट है न इसे हम लिए फिक्स पॉइंट है O को हम Fixed Point जो हम मान लेते हैं O is a Fixed Point इसे हम Fixed Point कहते हैं यह मारा Fixed है यह स्पोस अर्थ है अर्थ के ओपर जो O Point है यह हमने Fixed लेना X जो है वो बदल सकता है O is a Fixed Point From Experience यह हम जानते हैं कि जब टॉप स्पिन कर रहा होता है यह मूव मोशन में होता है From Experience we know that the axis of this rapidly spinning top moves slowly about its vertical axis कि वर्टिकल एक्सेस के से इसका जो axis होता है यह फिर थोड़ा सा यह चेंज होगा जाता है इस तरफ एक्से चला जाता है यह एक्से जो है बदल जाता है पहले यह top जोता है उपर तरफ ऐसे move कर रहोता है फिर थोड़ा सा tilt कर जाता है ऐसे यह आपने अगर top की motion देखी होगी तो ऐसा ही होता है कि पहले वो बिल्कुल vertically और उसके बाद थोड़ा सा जोक जाता है कि तरफ इसका जो एक्सेज है वो वो चेंज हो गया है बदल गया है vertical axis पर जो थोड़ा सा tilt कर गए इस motion is called processional motion इस motion को हम processional motion का नाम देते हैं इस motion is called processional motion ठीक for simplicity for simplicity we replace top by a particle हम इस top की बजाएब जाएब ये पूरे के पूरा टॉप बनाएँ हम इसकी बजाएब पार्टिकल बना लेते हैं इसकी मैस है capital M इसकी मैस हमने capital M consider की है located at center of mass of the top the weight mg of the top acting vertically downward weight हमेशा vertically downward होता है supplies a talk about origin of o magnitude इसकी magnitude होगी toys equal to हम जानते है RF होता है toys equal to RF होता है तो F जो है यहाँ पर हमारे पास वो weight है F हमारा के है weight toys equal to RF यह हम famous फामूला जानते है magnitude of the top R into F होता है तो जो F है वो weight होका top का जो के हमने mg लिया है इसको mg R हम लेशे हैं यह magnitude है टाउर की M capital M mass है उस particle की जिसको में एक हम एक एक यह जी आए हैं क्योंके एंगल बन रहा था कोई ना कोई इसलिए हम फिर इसको आर को component में रिजॉल्ब करते हैं तो हमारा यह बन देगा आर का हम साइन थीटा component लेते हैं तो यह बनेगा टाउर इकुल्ट is equal to Mg R sin Theta Mg R sin Theta यह Mg R sin Theta है because R में और Mg में कोई अंगल बन रहा था है जब अंगल 90 हो तो उस वकर यह यूज करते है फामला टाउर इकुल्ट एम जी आर जब अंगल 90 हो ठीकर अगर अंगल 90 ना हो बलकि कोई एंगल ठीटा हो तो फिर हम क्या करते हैं कंपोने में रिजॉल कर लेते हैं और फिर एम जी आर साइन ठीटा यूज़ करते हैं यहां पर यह देखिए गहां यह वेट ऐसका यूज़ पार्टिकल यहां पर इसका वेट डाउनवर्ड एक कर रहा है यह हमारा आर है तो आप क्योंकि वर्टिकल डाउनवर्ड ए तो एंगल बन रहा है mg में और आर में अगल यह वला आंगल यह वला जो यह वला आंगल यह बर रहा व्र में और आर है weट में थीटा आर साइन थीटा इसलिए आपने वो M G के उपर यह प्रपेंडिकुल है इसलिए आपने M G एंटी आर साइन थीटा लिखा है नो वो था internal torque जो हम lateral torque कहते हैं आप कहते हैं the external torque which is perpendicular to the axis of the top and hence to L the external torque यह next figure में आएगा the external torque which is perpendicular to the axis of the top इसरा यह है यह torque है यह वाला यह external torque the external torque which is perpendicular to the axis of the torque axis के उपर perpendicular है and hence to L angular momentum के उपर भी changes the direction of L angular momentum के उपर देता है but not its magnitude ये external torque की बात हो रही the change in L is in small intervals in time T is given by या जगा ता इस एकल to R T टा टी ये कैसे आगया हम जानते हैं जो change in momentum होती है इसको impulse भी कहते है delta P is equal to F T होता है F into T होता है ये हम पढ़ चुके हैं पहले FSE के लिए टा इस एकल to F T होता है ये impulse से लिए है अब ये state line के लिए है जब circle के अंदर बात करेंगे तो इसकी वज़ाए आजाएगा delta L delta L क्योंकि state line में linear momentum और circle में angular momentum होता है is equal to F की वज़ाए क्या आजाता है F का जो analogous होता है circle में वो क्याता है top और time का जो time है वो रही रहेगा delta T ही रहेगा delta T ही रहेगा तो यह मारे पास यह formula यहां से बना delta L जो magnitude में चेंज आएगी जो direction में चेंज आएगा जो तार्क बदलेगा जो angular momentum बदलेगा जो angular momentum में बदलेगा जो डेल्टा L होगा और यह होगा टार डेल्टा T के वराबर यह ही मारा होगा इसको जाग रिखेए इसमें इकशन निवर वन कहा लिए तहीं ठीक अच्छ यह वह फिगर है जिसमें यह एक्सेद है हमारा यह फिक्स है यह ओप जो पॉंट जो हूँ सहीं है एक्स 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 परडेशन यह था इसका उसके बाद प्र इस जब टील्ट कर गए एक्स एपडेशन यह बन गया है कि यह इतने एंगल पे यह गोड़ गया इसको में कहते हैं प्रसेशनल मुश्य यह टॉप है कि यह इधर घूम रहा था अब इधर खूंग पर अब इधर खूंग पर अटॉप अब собствен औक uh- sprinkled बागा, वीव गयेmaफ कर सकता है कि यह जैल पाओ इसको में? भी अब है माय टॉप शौर्सेश हुआआ है कि यह इतने उसको में बाद। इक्षाप रॉप पसकि यह टॉप कोणकरद इसको सिकति है अब अप सा ni अगसे और यह वारा जी अकसे दिया यह आजी अकसे जैङ के लिए कर यह उन्हें एक दो एक सर्कल प्रइस कर दो लिए जब जब चेंज होई है उन्हें पहले यह था इनके इस्तर हो डेट कर रहा था उसकी एक पिर फिर यह पिजिस्चन बन घे इस तरह बहुत रोकुरेट क झी एक्से खुशा कि फारा तॉप हैं एक्जिरा सुमेटरी और एक्टर फाली उन्ट्ट अपर थाइसे अलों जी एक्सेज था अंडरो मांटम लिए एक्टरी खर से प्रूब हो आपर तैसे लों सिए असे पाल रोगान कर एक्सेट इन्हों अट्यंगेशर रोडैर्स ते इ आप पर दियाक्सित तरफ था आप यह डिक्षिन नम्गे ल की टिक्षिन बदल लिए इसका वला क्या हुआ एंगलर मॉइंटम बदल गया डाक्षिन में चेंज हो गया अगया हम इसे अप यह हमारी फिक्षिर सी एक्षिन चेंज हमने खहां था आप इसमें आप देखिए जो ऐल है अ चीन अटिम यह उसके अगर यह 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 बन गया इस तरफ आगया झांज सेब गया इसके घुदाल गया तो ऑजिए उन में जिए अल के बदलने से पर गया तो सब्सक्क्राइब लिए को सकंदेक्राइब लगे उसे नहीं सेंगे प्रगर गारड़े कहेड़ेयोरे मिलगे। यहां से फिर वह और गया है तो इसकी पहले पूजिशन एकसे ज़िशन यह थी ठी कि उसके बाद इसकी बन गई यह इतनी जैब नजीद आ गए तो पार्टिकल गया होगा इस नहीं यहां से यहां तक मूव किया होगा उस वक्त यह इतनी इसकी बदली है इसके हम एंगल को कह आते हैं डेल्टा फाइए तो यह मैगनीचूड है यह इतना कंपनी सर्कल में कॉंस्टनेट है ना एल साइन थीटा ही रहेगा तो यह जो एंगल है आप वो जाब वो वन पॉइंट अदर गया है तो उसने एंगल में इसका एंगल डिस्पेसमेंट भी कहते हैं वो डेल्ट फाइए हो जाएगा सो अब यहां से जो डेल्ट किसकी कुरा जाएगा डेल्टा एल इस इकोल टू एल साइन थीटा इंटू टार ल का जो एल साइन थीटा इन्टू फाइब डेल्टा फाइब बन दे इसे हम एक्वेशन नम्बर 2 कहते हैं यह, this motion is the projection of top in time delta D, axis of top rotates through an angle delta 5 is given by, तो यह कैसे हमारे पास आगया, आप जानते हैं, S is equal to R theta, यह हम पढ़ चुके हैं, फामूला पहले, जो S is the length of the arc है, यहां पर जो length of the arc है, यहां जब यहां से लेके particle इस point से, तो इस point तक गया है, जो उसकी, उसके change आई है, अग्रोमेंटम बो डेल्टा, L है, S तो है, वो हमारा delta L होगा, S को हम गहेंगे, delta L, is equal to, यह R radius है, सरकोदा radius के है, L sin theta, यह वाला radius है, यह वाला, यह radius है, यह वाला, यह वाला, यह वाला, यह L sin theta होगा, इसको पोट करेंगे, L sin theta, एल साइन थीटा और यह थीटा है हमारे पास वो कितना बना जब पार्टिकल वान पॉइंट वो दर गया डेल्टा फाइब डेल्टा फाइब यह डेल्टा फाइब ठीक यहां से यह चीज जे फार्मुला न एकेशन टू वो यहां से ड्राइब देल्टा फाइब किसके एकोल था देल्टा टी or you किंपेर कर दिया गए हैं अब क्या किया गया है ? इसको जाकर इधर दिवायर कर दिया गया और इस तरह डिवायर कर दिया गया तो हमारे पस क्या आगत है डेलटा फाई वाई डेलटा टेलटा टिसको दगुत राओर एल साइम ठीटा तो, तकर टेकिंग लिमाट ओża प्रडाएуска Online लेटे हैं time interval let's suppose बहुत small है जब particle 1.2 अधर गया था तो जो time interval उसके था वो बहुत small है तो वो बन गए d5 by dt is equal ta by l sin theta तो जो क्या जाएगा d5 by dt is equal to अब हमें जो ta है इसकी value पता है ये mg ये r sin theta गे एक वाल है जो एंगल बन लगा था between weight and position vector r उसके हमने टा ये शुरू में ये बात कही थी ta is equal to question a का नाम देए तो ta is equal to mg r sin theta तो आप फिर यहां से टा की value वोट कर दें टा की value वोट कर दें तो वो बन गी मारे पास d5 by dt is equal to mg sin theta over l sin theta अब sin theta से sin theta cancel हो गया sin theta से sin theta cancel हो गया हमारे पास क्या आगया अच्छा इह जो d5 by d theta by dt यह क्या आता है आपने 5 को क्या का था angular displacement तो rate of change of angular displacement is called angular velocity is called angular velocity यह मारे पास बन गी angular velocity of procession यह omega p is equal to mg r over l इसे equation by 3 का लेकर ते हैं that is processional speed is inversely proportional to angular momentum अब जो प्रसेशनल speed omega है और यह आपस में क्या है inversely proportional है angular momentum के inversely equation 3 can be written as कैसे रेक सकते हैं अब इसको जाए से मृटबिया कर दें मेगा पी L is equal mg r mega p r is equal to दोनों तरफ आप sin theta से मृटबिया कर दें यह दोनों इदर भी उप्र इदर भी आपने आपने से मृटबिया कर दिया आप स्कूल एप लेक्टर फारम है यह ओमेगा पी क्रॉस एल ठीक कि हम जानते हैं जो ए बी साइन थीटा एन हाट होता है किसके एको लोगता है ए बी साइन थीटा एन हाट यह हम जानते हैं यह अगर वेक्टर फार्म में हो तो sin theta साथ आप n hat लेके लो एक किसके को था a cross b के को लेता है is equal to a cross b यह आपने cross product में पढ़ा हुआ है cross product ले लिए a a cross b यह वहला हमने formula यूज किया हुआ है इसको use करते हुए तो यह जो omega p omega p l sin theta इसको अपने डिरेक्शन भी लेक्शन भी लेक्शन भी लेक्शन के वेक्टर को इंट्रीज है तो omega p cross l बन जाएगा इस तरफ इनका product जो गार्स product और इधर जो है mg cross r आजाएगा mg cross r यह mg पूरा लिखे हैं कि mg cross r तो यह जो mg है यह वेक्टर है cross r तो यह हमारे पस क्या है तो तो is equal to omega p cross l के को लाएगा तो is equal to omega p cross l so the cross product of angular velocity you have angular speed of procession and angular momentum is equal to तो के को लाएगा